देखे अब हम कुछ pattern designing की problems को शुरुआत कर रहे हैं और इन में mostly हम nested loops लगाते हैं कुछ इस तरह का pattern हमें print करा रहा है तो सबसे पहले हम इस pattern को analyze करते हैं आप यहां पर देखोगे हमारे पास यहां पर कितने rows हैं 5 rows हैं ठीक है और एक चीज़ आप यहां notice करो कि पहली row में कितने star print हैं एक star print है ठीक है second row में कितने star print हैं दो star print है third row में three fourth row में four and fifth row में five तो एक चीज़ तो हम यहां पर definitely कह सकते हैं कि जो row id है वो determine कर रहे हैं कितने number of stars print हो रहे हैं ठीक है तो उसके according यहीं से हमारा logic निकलता है ठीक है तो एक जो सबसे outer for loop हम चलाएंगे वो किसके लिए चलाएंगे row के लिए चलाएंगे और उसके अंदर एक row के अंदर कितना हमने print कराना है star ठीक है वो दूसरा loop determine करेगा that means जो inner वाला loop होगा तो जितनी number of times हमने print कराना है वो किस पर depend कर रहा है row id पे मतलब कौन सी वाली row है अगर third row है तो तीम बार print होगा अगर fifth row है तो fifth बार print होगा तो यही simple सा logic है आईए इसका हम program बनाते हैं यह header files मैंने पहले से यहाँ पर लिखी होई है main function के अंदर मैं यहाँ पर variables declare कर रहा हूँ int i, j ठीक है यह क्योंकि हमारे loop variables है इसके बाद जो सबसे पहर वाला loop है मैं उसको initialize कर रहा हूँ कहां से i is equal to 1 से लेके कहां तक जाएगा 5 तक ठीक है i plus plus 5 तक इसलिए because 5 रोज हमें चाहिए थी ठीक है इसके बाद इसके under में वो क्या करेगा फिर हम एक दूसरा loop लगाएंगे for j is equal to 1 से 1 से शुरुआत करेगा और वो कहां तक जाएगा यह एक important चीज है समझने की कोशिश करिए वो कहां तक जाएगा because यह वाला जो loop है अंदर वाला वो star को print करेगा और कितने star प्रिंट करने है अगर पहला रो है तो एक star that means कि speed प्रिंट करेगा row id पे और row कौन दे रहा है यह वाला आई वाला loop दे रहा है that means j is less than equal to i होगा है ना और इसके बाद j plus plus और जब इस loop के अंदर जाएगा तो क्या करेगा print f star को प्रिंट करेगा यहाँ पे मैंने star print करा दिया semicolon और इसके बाद यह बंद और जब एक row में यह वाला जो loop है यह एक row में star print कराएगा और जब पूरे एक row में star print हो जाएगा उसके बाद हमने क्या करना है एक नई line पे आ जाना है तो हम यहाँ पे लिख देते हैं print f new line पे आप आ जाओ ठीक है और इसके बाद फिर आपका क्या होगा यह वाला loop हमने close कर दिया कौन सा row वाला तो यह एक inner loop हो गया जो की determine करेगा star print करेगा यह आपका क्या हो गया outer loop हो गया जो की row पे determine करेगा ठीक है इसके बाद आप देखोगे i की value 1 थी condition true थी that means हम यहाँ पे इसके अंदर घुसे फिर i की value 1 के लिए ठीक है j counter initialize हुआ कहां से 1 से और j कहां तक जाएगा i की value 1 थी that means 1 तक ही जाएगा तो 1 तक जाएगा अभी 1 is less than equal to 1 condition true है that means star print हो गया तो एक बार आपका यहाँ पे star print हो गया इसके बाद j को increment करेगा j की value 2 हो जाएगी 2 होने के बाद क्या होगा आपका जो होए loop से out हो जाएगा because maximum value जो i की थी वो कितनी थी 1 थी 2 से out हो गया the means हम यहाँ पे आजाएगे और cursor आपका new line को अब point out करेगा और उसके बाद i की value increment हो जाएगी i की value कितनी हो जाएगी 2 i की value 2 हो गई 2 हो गई 2 जो condition है वो आपकी true हो गई 2 is less than equal to 5 that means हम loop के अंदर खुज गए जब loop के अंदर खुज गए फिर j को फिर से initialize किया किस से 1 से ठीक है और j इस बार कहा तक चलेगा i की value 2 तक ठीक है i की value 2 है न that means j कहा तक चलेगा 2 तक 1 और 2 के लिए चलेगा और 3 पे आपका fail हो जाएगा तो जब पहली बार चलेगा 1 के लिए चलेगा तो star print कराएगा जब second time 2 के लिए चलेगा तो फिर से star print कराएगा और third पे वो out हो जाएगा और उसके बाद cursor आपका फिर यहाँ पे new line पे आजाएगा तो नई line पे आगा i की value फिर से increment हो जाएगी i की value हो जाएगी 3 3 हो जाएगी फिर से 3 is less than equal to 5 वो true है that means फिर से j initialize होगा 1 से 1 और कहां तक जाएगा 3 तक जाएगा 1, 2, 3 इस बाद 3 तक जाएगा और 4 पे वो exit हो जाएगा because condition आपकी वहाँ पे false हो जाएगी because i की value 3 तक ही जानी थी तो 1 पे star print करेगा 2 पे star print करेगा 3 पे star print करेगा that means नई line में तीन बार आपके star print हो जाएगे तो इस तरह से हमें desired output हमें मिल जाएगा ठीक है तो आपने देखा nested for loops हमने यहाँ पे लगाए और यह code को इस तरह से हमारा logic चलेगा इस program का आईए second program देखते हैं patterns के अंदर